स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में, जो कि भोजन की अवधारणा एवं पोषण से संबंधित फूड न्यूट्रिशन के टॉपिक से बनाया जा रहा है। इस ग्रुप में हम बात करेंगे भोज्य समूह की। कितने प्रकार के भोज्य समूह होते हैं और उन भोज्य समूह में कौन-कौन से ग्रुप जो हैं वो डिवाइड किए गए हैं, उनमें किस प्रकार के भोजन को रखा गया है। तो भोजन के जो बेसिक प्रकार, बेसिक समूह जो बताए गए हैं वह सात प्रकार के हैं, जिनको सात समूहों में डिवाइड किया गया है। तो प्राइमरी जो भोज्य समूह है इसे हम डालेंगे प्राथमिक भोज्य समूह या प्राथमिक समूह समूह। तो जो प्राथमिक भोज्य समूह है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं डिस्प्ले पर, इस भोज्य समूह में पालक, मेथी, गाजर, हरी मटर, फलियां, चौलाई, सहजन के पत्ते, पपीता, पका आम, धनिया, कद्दू इत्यादि भोज्य पदार्थ रखे गए हैं। यानी जो प्राइमरी भोज्य समूह है इसके प्रथम समूह में जो रखा गया है, ये आपके डिस्प्ले पर दिख रहा है, ये भोज्य पदार्थ आते हैं। आहार भोजन योजना बनाते समय प्रतिदिन एक बार इस समूह के भोज्य पदार्थ को अवश्य रखना चाहिए। अर्थात जब हम भोजन ग्रहण करते हैं तो प्राथमिक समूह के कुछ पदार्थों को इसमें जरूर रखना चाहिए, आवश्यक है रखना। तो यह भोजन पदार्थ शरीर को विटामिन ए, बी, सी तथा आयरन की आवश्यकता की पूर्ति करते हैं। तो ये प्राइमरी समूह हो गया। इसके अतिरिक्त जो हम देखते हैं द्वितीयक समूह, द्वितीयक समूह में क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, इससे जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आते हैं, क्योंकि इसमें देखिए हम पढ़ते हैं सेकंड ग्रुप में क्या रखा गया। इस समूह में विटामिन सी युक्त, यही इंपॉर्टेंट लाइन हो जाती है, युक्त भोज्य पदार्थ रखे जाते हैं। विटामिन सी युक्त भोज्य पदार्थों को कच्ची अवस्था में ही उपयोग करना चाहिए, इस क्योंकि कच्ची अवस्था में इसलिए उपयोग करना चाहिए क्योंकि ताप देने पर विटामिन सी जो है वो ख़त्म हो जाता है, गर्मी गर्मी से ये ख़त्म हो जाता है, तो इसको हीट करने पर ये विटामिन सी ख़त्म हो जाता है, इसलिए इसको कच्ची अवस्था में ही उपयोग करना चाहिए। इस समूह के भोज्य समूह में मुख्य रूप से आंवला, नींबू, संतरा, अनानास, अमरूद, मौसमी, टमाटर आदि हैं। और एक बात और नोट कर लीजिएगा आप, आंवले में अत्यधिक मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। विटामिन सी जो है द्वितीय फूड समूह में रखे गए हैं। नेक्स्ट जो है तृतीय समूह, तृतीय समूह की अगर हम बात करें तो थर्ड ग्रुप में देखिए, तृतीय समूह में अन्य जड़ युक्त सब्जियाँ एवं फल आते हैं, ये लाइन इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तृतीय समूह में अन्य जड़ युक्त सब्जियाँ एवं फल आते हैं जो प्राथमिक एवं द्वितीय समूह में नहीं होते हैं या नहीं आते हैं। तो ऐसे समूह रखे गए हैं जो प्राथमिक और द्वितीय में नहीं होते हैं, वे तृतीय समूह में रखे गए हैं। इस समूह में प्रमुख रूप से प्याज, लौकी, गोभी, बैंगन, चुकंदर, करेला, खीरा, ककड़ी, लीची, शरीफा, खुमानी, अंगूर, केला, तरबूज, खरबूज, ये सब भिंडी, तोरई, टिंडे इत्यादि भोज्य पदार्थ आते हैं। और ये लिखा है क्योंकि इन भोज्य पदार्थों में थोड़ी थोड़ी मात्रा में विटामिन, खनिज लवण पाए जाते हैं जो शरीर की के लिए आवश्यक होते हैं। और प्रतिदिन की आहार योजना में इन भोज्य पदार्थों का एक या दो बार अवश्य उपयोग करना चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा थर्ड ग्रुप। नेक्स्ट हम बात करते हैं फोर्थ ग्रुप में क्या है, चतुर्थ समूह भोजन का। इस वर्ग में दूध व दूध से निर्मित अन्य समस्त भोज्य पदार्थ आते हैं। दूध में protein, calcium, phosphorus, vitamin A, vitamin B one, vitamin B two अच्छी मात्रा में पाया जाता है। और जो दूध से बनने वाले पदार्थ होते हैं वह दूध, दही, मट्ठा, पनीर, खोया और जो छेना, वाइट रसगुल्ला जिसे कहते हैं, बसा रही दूध इत्यादि पदार्थ आते हैं। बच्चों को प्रतिदिन तीन से चार प्याला दूध देना चाहिए, जबकि प्रौढ़ व्यक्तियों को दिन में दूध दो बार सेवन करना चाहिए। यानी जो एडल्ट व्यक्ति होते हैं उनको प्रतिदिन दो बार और बच्चों को कम से कम तीन से चार बार प्याला दूध देना चाहिए। तो ये चतुर्थ सेमेस्टर हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगले सेमेस्टर की अर्थात पंचम समूह की, तो इस भोज्य समूह में वे सभी भोज्य पदार्थ आते हैं जो प्रोटीन के उत्तम साधन हैं। अर्थात पंचम समूह में प्रोटीन युक्त भोज्य पदार्थों को रखा गया है। प्रोटीन वानस्पतिक जगत एवं प्राणी जगत दोनों में ही पाया जाता है। वानस्पतिक जगत में अगर बात करें तो प्रोटीन दाल, सोयाबीन, सोयाबीन में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है प्रोटीन, सूखे चनों, मेवों, मटर इत्यादि में अधिक पाया जाता है। अगर हम प्राणी जगत में बात करें तो मांस, मछली, अंडा, मुर्गी आदि में प्रोटीन जो है अधिक मात्रा में पाया जाता है। आहार योजना में इस वर्ग के भोज्य पदार्थों का प्रतिदिन एक अथवा दो बार अवश्य सम्मिलित करना चाहिए। नेक्स्ट ग्रुप जो आता है भाई सिक्स ग्रुप आता है। इस ग्रुप में समस्त अनाज एवं ब्रेड आते हैं। यही लाइन इंपॉर्टेंट हो जाती है। षष्ठम ग्रुप में यानी सिक्स ग्रुप में अनाज एवं ब्रेड से बने हुए सभी पदार्थ आते हैं। इसका जो अगला टॉपिक है यहाँ पर हम बात करते हैं षष्ठम ग्रुप की। अभी से भोज्य पदार्थों में कार्बोहाइड्रेट की अधिकता होती है, अर्थात जिसमें अनाज होगा तो उसमें कार्बोहाइड्रेट की अधिकता होगी। इसके अतिरिक्त इस समूह में कुछ अन्य पौष्टिक तत्व भी आते हैं। कार्बोहाइड्रेट हमें ऊष्मा प्रदान करती है या ऊर्जा भी प्रदान करती है। इस भोज्य पदार्थ में गेहूँ, चावल, मक्का, बाजरा, ब्रेड आदि आते हैं। ये कार्बोहाइड्रेट के उत्तम साधन हैं और भोजन में प्रतिदिन दो या तीन बार इस वर्ग के भोज्य पदार्थों का उपयोग करना आवश्यक है। तो ये है। नेक्स्ट जो है नेक्स्ट सप्तम ग्रुप अर्थात लास्ट ग्रुप में हम बात करेंगे। देखिए सेवंथ ग्रुप, इस वर्ग में वसायुक्त भोज्य पदार्थ आते हैं, अर्थात सप्तम जो सेवंथ ग्रुप है इसमें वसायुक्त भोज्य पदार्थों को रखा गया है, जैसे घी, तेल, मक्खन इत्यादि वर्ग के भोज्य पदार्थ आते हैं। वसायुक्त भोज्य पदार्थ ऊर्जा के उत्तम साधन होते हैं। इसमें जैसे तिल, मूंगफली, सोयाबीन, अलसी, सनफ्लावर, सरसों इत्यादि जो हैं ये सप्तम ग्रुप में आते हैं। तो स्टूडेंट आपके फूड एंड न्यूट्रिशन में एक टॉपिक फूड समूह अर्थात भोजन समूह का भी है, खाद्य समूह का भी है। तो जो खाद्य समूह होते हैं उन्हें सात ग्रुप्स में डिवाइड किया गया, जैसा कि हम अभी देख चुके हैं। डालते हैं इन पर एक नज़र और फिर जो है इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस को हम सॉल्व करते हैं। देखिए ये शॉर्ट में अगर हम देखें तो एक लाइन में भोजन समूह या फूड ग्रुप, प्रथम समूह में फल सब्जियां, द्वितीय समूह में विटामिन सी पदार्थ वाले, तृतीय समूह में जड़युक्त फल सब्जी खाद्य समूह आते हैं और दूध एवं प्रोटीन युक्त पदार्थ चतुर्थ में आते हैं। चतुर्थ में क्या आते हैं? दूध एवं प्रोटीन युक्त पदार्थ। पंचम समूह की अगर हम बात करें तो प्रोटीन और वनस्पतियां आती हैं। षष्ठम समूह में अगर हम बात करें तो अनेज और अनाज और ब्रेड, सॉरी अनाज नहीं, अनाज और ब्रेड। और सप्तम ग्रुप में वसायुक्त पदार्थ आते हैं जिनमें घी, तेल इत्यादि आते सम्मिलित किया जाता है। एक लाइन और इम्पोर्टेंट, अमेरिका में चार भोजन समूहों को मान्यता दी जाती है जबकि भारत में पांच भोजन समूह रखे जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि अमेरिका में चार भोजन है, चार भोजन समूह हैं और भारत में पांच भोजन समूह रखे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, और जो कुल बेसिक भोजन समूह की प्रक्रिया है वह सात प्रकारों में उसको डिवाइड किया गया है। नेक्स्ट, गुणों के आधार पर आहार का वर्गीकरण। तो गुण के आधार पर एक तो शरीर रक्षक आहार, ऊष्मा और ऊर्जा उत्पादक आहार, तीसरा जो होता है शरीर के निर्माणक आहार। तीन प्रकार के आहार होते हैं, वन, इधर टू और इधर थ्री, तीन प्रकार के आहार होते हैं। अब हम बात करेंगे इनसे संबंधित ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की, जो कि आपकी परीक्षा में आने हैं। हंड्रेड हंड्रेड प्रश्न आते हैं, उनमें से सेवेंटी फाइव जो है आपको सॉल्व करने होते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पर दिख रहा होगा, सामान्य आहार कहलाता है, जनरल न्यूट्रिशन is. तो सामान्य आहार क्या कहलाता है? संतुलित आहार जो होता है भाई सामान्य आहार होता है, इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें इकतालीस की, तो आहार आयोजन करना है, तो आयोजन करना एक कला है, इसका ए राइट आंसर हो जाएगा इकतालीस का। नेक्स्ट अगर हम बात करें आहार आयोजन एक प्रक्रिया है, तो यह है मानसिक प्रक्रिया। बयालीस का बी राइट आंसर हो जाएगा। आहार हम किस तरह से यूज कर रहे हैं हमारे मस्तिष्क में होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें परिवार के भोजन का स्तर निर्भर नहीं करता, यहाँ देखिए नहीं करता, तो क्या नहीं करता, किस पर? भोजन के लिए प्राप्त धन पर। जी हाँ, धन पर अगर निर्भर नहीं करेगा तो हम प्रोटीन युक्त पदार्थ ले ही नहीं पाएंगे। गृहिणी की पाककला पर अवश्य निर्भर करता है। गृहिणी की सामाजिक सहभागिता पर, यही राइट आंसर हो जाएगा, इस पर निर्भर नहीं करता। गृहिणी किस सामाजिक सहभागिता पर निर्भर करती है, इस पर यह निर्भर नहीं करता। तो 43 का सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें फोर्टी फोर की खाद्य समूह, अभी हम बात कर रहे थे सात खाद्य समूहों में द्वितीय समूह के वर्ग में कौन से विटामिन के खाद्य पदार्थ रखे गए हैं? तो विटामिन ए जो है ये आता है आपका प्राथमिक समूह में, विटामिन बी जो आता है ये द्वितीय में आ जाता है, और तीसरा जो नहीं सॉरी द्वितीय में तो विटामिन सी आता है, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, और विटामिन बी जो आता है ये तृतीय समूह में आता है। नेक्स्ट यहाँ हम 45 नंबर डाल लेंगे। खाद्य समूह के चतुर्थ वर्ग में शामिल खाद्य पदार्थ हैं। देखिए सर सभी ग्रुप से सम्मिलित किए गए यहाँ पर क्वेश्चन। तो चतुर्थ वर्ग में जो सम्मिलित किए गए हैं वो दूध और दूध से बनने वाले भोज्य पदार्थ है। अभी हम पीछे पढ़ा चुके हैं, आप वीडियो को बैक कर कर देख सकते हैं बैक करके। नेक्स्ट प्रोटीन प्रदान करने वाला, इसे हम 46 डाल लेंगे। प्रोटीन प्रदान करने वाला खाद्य है, तो जैसा कि आपको बता दिया सिस्टम ग्रुप में आते हैं तो अंडा, मछली और मांस, ये सभी जो हैं प्रोटीन युक्त पदार्थ है, तो इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट की अगर हम बात करें शरीर को ऊर्जा प्रदान करने वाले पोषक तत्व हैं, तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, ये सभी जो हैं ऊर्जा प्रदान करने वाले होते हैं। कार्बोहाइड्रेट तथा प्रोटीन से हमें चार किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है और वसा से नाइन किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है ग्राम वसा से। नेक्स्ट अगर हम बात करें भोजन द्वारा प्राप्त की गई ऊर्जा शरीर की किन क्रियाओं का संचालन करती है, तो जो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऐच्छिक तथा अनैच्छिक दोनों प्रकार का, तो जो राइट आंसर हो जाएगा भाई सी हो जाएगा। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन बात करें आहार आयोजन में केक बना बनाना चाहिए, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भाई डी हो जाएगा। केक तो सभी पर बनता है, वर्षगांठ पर, जन्मदिन पर, बड़े उत्सवों पर, ये सभी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी, कौन सा आहार संतुलित आहार के लिए आवश्यक है? तो फिफ्टी का जो राइट आंसर हो जाएगा वह होगा दूध, चपाती, फल। ये जब सभी हमारे भोजन में होंगे तो वो भोजन क्या कहलाएगा? संतुलित आहार। राइट आंसर जो हो जाएगा भाई डी हो जाएगा। नेक्स्ट, त्योहार के लिए भोजन हेतु आवश्यक, त्योहार के लिए भोजन व्यवस्था हेतु आवश्यक है, तो भोजन व्यवस्था के लिए निश्चित भोजन करना, परिवार सदस्यों की संख्या का अनुमान, मौसम के अनुरूप मेनू तैयार करना, ये सभी जो है सम्मिलित किए गए। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिफ्टी टू, मानव की प्रथम आवश्यकता भोजन है, उसके बाद अगर द्वितीय पूछता है तो वस्त्र है, और तीसरी अगर पूछता है तो भवन हो जाएगा, और चौथी पूछता है तो कार। फिर तो इच्छाएँ मानव की इकट्ठी नहीं है, बढ़ती ही चली जाती हैं। तो प्राथमिक अवस्था क्या, प्राथमिक आवश्यकता क्या है? भोजन, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। द्वितीय वस्त्र, तृतीय भवन। नेक्स्ट अगर हम बात करें तिरपन नंबर की, आहार आयोजन के समय किस बात का ध्यान रखना चाहिए? तो मौसम का, पाक प्रणाली का, परिवार के सदस्यों की संख्या का, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी।
नेक्स्ट चौवन, रात्रि के भोजन में लेना चाहिए। गुड। फिफ्टी फोर जो राइट आंसर हो जाएगा इसका, अच्छा क्वेश्चन है। तो रात्रि के भोजन में इनमें से रखा गया चाय नहीं लेनी चाहिए, पापड़ नहीं लेने चाहिए, समोसा। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं जो है रात्रि में लेने वाले हैं। नेक्स्ट फिफ्टी फाइव, चतुर्थ समूह में कौन से भोज्य पदार्थ आते हैं? तो चतुर्थ समूह की अगर हम बात करें तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा दूध दही से बनने वाले उत्पाद, ये ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी सिक्स, आहार आयोजन आवश्यक है। तो सभी के लिए एक निश्चित आहार होता है, चाहे वह गर्भवती महिला हो, स्तनपान कराने वाली महिला हो, इसे धात्री भी कहते हैं, रोगी के लिए भी अलग होता है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस सभी के लिए जो है आहार योजना आवश्यक है, अन्यथा की दृष्टि में रोगी और बीमार पड़ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी सेवन देखेंगे, सभी प्रकार के फल और सब्जियों से प्राप्त होने वाले पौष्टिक तत्व हैं। तो फल और सब्जियों से प्राप्त होने वाले जो पौष्टिक तत्व होते हैं, ये इनमें बीटा कैरोटीन होता है, विटामिन ए होता है, सी होता है, रेशा, फोलिक एसिड, लोहा, कैल्शियम, विटामिन बी टू, अर्थात फिफ्टी सेवन का जो राइट आंसर होगा वह डी होगा। ये सभी जो हैं सभी प्रकार के सब्जियों और फल से प्राप्त होते हैं। Next question number fifty eight, कार्बनिक रसायन तत्व को अंग्रेजी के किस अक्षर से प्रदर्शित किया जाता है? फिफ्टी एट का जो राइट आंसर हो जाएगा सी, कार्बन लिखा है तो सी होगा। कार्बनिक रसायन तत्व को अर्थात सी फॉर कार्बन होता है, तो सी से इंडिकेट करते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, आहार आयोजन करते समय ध्यान रखना चाहिए बजट का, रुचि, आदत, प्रतिबंधों का, उपलब्ध साधनों के सदुपयोग का। हाँ, तो ये डी राइट आंसर हो जाएगा इसका सिक्सटी का। इन सभी का जो है ध्यान रखना चाहिए। सिक्सटी वन, किस अवसर पर भोजन की विशेष व्यवस्था करनी चाहिए? तो विशेष व्यवस्था तो हर एक कंडीशन पर होती है, बच्चे का जन्म हो, चाहे विवाह हो, चाहे शादी की सालगिरह हो, स्पेशल ही होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें sixty two, Indian Council of Medical Research ICMR ने उन्नीस सौ तिरानवे आधारभूत भोज समूह बताए थे। तो जो भारत के भोज समूह हैं भाई पांच हैं, पांच भोज समूह बताए थे इंडियन काउंसिल ऑफ, इसकी फुल फॉर्म ये हो जाएगी। अभी पिछले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी में क्वेश्चन आया था पहला ही बीए में, Indian Council of Medical Research ICMR की फुल फॉर्म है। तो ये दिल्ली में स्थित है इसका मुख्यालय।
सिक्सटी थ्री, आहार नियोजन महत्वपूर्ण है। आहार की पोषणात्मक पर्याप्तता के लिए या बजट नियोजन के लिए, समय के सदुपयोग के लिए या शक्ति के बचत के लिए। तो सिक्सटी थ्री का जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आहार पोषणात्मक पर्याप्तता के लिए, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी फोर, आहार नियोजन का चरण है। तो आहार नियोजन के जो चरण हैं ये होगा पारिवारिक सदस्यों की पोषण संबंधी आवश्यकताओं का ज्ञात करना, आहार योजन में वर्गों का प्रयोग करना, संतुलित आहार का तालिका का प्रयोग करना, यानी इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भाई डी होगा। Next question number sixty five, आवश्यकता से अधिक वसा एवं कैलोरी का परिणाम है। तो आवश्यकता से अधिक वसा और कैलोरी का परिणाम है कि आप मोटे हो जाएँगे, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पोषण कितने प्रकार होते हैं? तो पोषण के तीन प्रकार होते हैं। सबसे पहला सुपोषण, फिर कुपोषण और फिर अल्प पोषण, तीन प्रकार होते हैं। सबसे पहले कुपोषण, सॉरी सुपोषण होता है, पहले कुपोषण लिख दिया, आप आगे पीछे कर लेना। दूसरा सुपोषण, तीसरा अल्प पोषण, ये तीन प्रकार होते हैं पोषण के, तो इनको आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट, उपचारात्मक पोषण कहलाता है। तो उपचारात्मक पोषण जो कहलाता है इसका राइट आंसर हो जाएगा बीमारी के दौरान उपचार किए जाने, उपचार के लिए दिया जाने वाला आहार, ये कहलाता है। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, पूर्ण तरल आहार नहीं है। तो पूर्ण तरल आहार जो है ये नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भाई खीर, ये पूर्ण तरल आहार नहीं होती क्योंकि इसमें कुछ मात्रा में अनाज मिला रहता है। नेक्स्ट, निम्न में कौन सा पूर्ण तरल आहार है? तो दूध, मट्ठा, पानी, ये सिक्सटी नाइन का जो राइट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा। ये सभी हैं पूर्ण तरल आहार हैं। पोषण की स्थितियां होती हैं, अभी बता चुके हैं, तीन पोषण की स्थितियां होती हैं, सुपोषण, कुपोषण और अल्प पोषण। सेवेंटी वन, जब भोज्य तत्व मात्रा और गुणों की दृष्टि से आवश्यकता अनुसार हो तो उस आहार को कहते हैं, तो उस आहार को कहते हैं संतुलित आहार। बीस का राइट आंसर हो जाएगा। सेवेंटी टू, कुपोषण के लिए निम्नलिखित आंसर उत्तरदायी हैं। तो मिलावट, निर्धनता, अशिक्षा, ये तीनों जो हैं कुपोषण के लिए जिम्मेदार हैं। जब व्यक्ति निर्धन होगा तो अच्छे खाद्य पदार्थ नहीं भोजन में यूज कर पाएगा। अगर लोकल आप मिलावट वाला खा रहे हैं तो भी कुपोषण होगा। अशिक्षा तो मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्टर है कुपोषण के लिए, तो 72 का डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 73, आहार आयोजन का सिद्धांत है। तो आहार आयोजन जो होना चाहिए वह होना चाहिए लचीला, भिन्न, आर्थिक स्थिति पर निर्भर, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 74, आहार नियोजन का उद्देश्य है।
तो समय का व्यवस्थापन, शक्ति का व्यवस्थापन और परिवार सदस्यों के पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति, ये सभी इसके राइट आंसर हो जाएँगे। डी इसका राइट आंसर होगा। पचहत्तर, शरीर में एक ग्राम प्रोटीन लेने पर कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? तो प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से चार किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। Next question number seventy six, आहार आयोजन में योगदान है। तो आयो, आहार आयोजन में जो योगदान होता है वह टीवी से भी जानकारी मिल जाती है, पत्र पत्रिकाओं से भी, टेलीविज़न से भी, तो ये क्या डी राइट आंसर हो जाएगा। सेवेंटी सेवन, अपर्याप्त पोषण को कहा जाता है। तो अपर्याप्त पोषण को कहा जाता है अपोषण, ये हम बता चुके थे अभी, अपोषण या अल्प पोषण इसको कहते हैं। ये, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें सेवेंटी एट की, अरे ये स्वस्थ रहने के लिए व्यक्ति को कैसे आहार की आवश्यकता है? तो पौष्टिक आहार की आवश्यकता है। तो एट का जो राइट आंसर हो जाएगा सी, सुपौष्टिक आहार की। कुपोषण का कारण है, कुपोषण का कारण है दोषपूर्ण भोजन प्रणाली, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रत्येक व्यक्ति के लिए संतुलित आहार होता है अलग अलग, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी, अलग अलग होना चाहिए, रोगी के लिए अलग, प्रेगनेंटी में अलग, और जो धात्री होती हैं जो बच्चों को दूध पिलाती हैं उनके लिए अलग। तो नेक्स्ट, पौष्टिक तत्वों में कौन सा तत्व सम्मिलित नहीं है? तो पौष्टिक तत्वों में कौन सा तत्व सम्मिलित नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा एट्टी वन का। ये तो भोजन के ही कारण है, तो ये सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट, खनिज लवण, विटामिन, ये भोजन नहीं, भोजन तो ये भोजन में सभी सम्मिलित होते हैं, सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, इस तरह के क्वेश्चन जो हैं आते नहीं हैं तो इनको छोड़ दीजिए आप। 83, स्वास्थ्य का प्रकार है। तो स्वास्थ्य का जो प्रकार होता है, स्वास्थ्य जब सही होता है जब आदमी शरीर से, मानसिक, सामाजिक तीनों दृष्टि से सही होता है, तो इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। भोजन कराने का स्थान होना चाहिए, तो 84 का जो राइट आंसर हो जाएगा वह होना चाहिए साफ सुथरा, जहां हम भोजन ग्रहण कर रहे हैं वह साफ सुथरा होना चाहिए। 85, उत्सव के लिए डिनर हेतु भोजन तैयार करते समय ध्यान रखना चाहिए, तो सदस्यों की संख्या तो निश्चित अनुमान लगाना चाहिए कितने आएंगे, भोजन ग्रहण करने की शैली कौन सी होगी, ठीक है, बैठने के लिए स्थान की व्यवस्था, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ये। 86, खाद्य समूह कितने प्रकार के प्रचलित हैं? ये कुछ पूछा ही नहीं कहाँ प्रचलित हैं। इंडिया में तो देखिए पांच प्रकार के हैं, तो इसका अभी हम डी लगाएंगे। अमेरिका की होती तो ये चार प्रकार राइट हो जाता, लेकिन हमारे इंडिया में सात, और कुल वैश्विक कितने बताए गए तो सात खाद्य समूह बताए गए हैं। खाद्य समूह के प्रथम समूह का फल है, देखिए कद्दू, पपीता, आम, ये सभी जो हैं प्रथम खाद्य समूह के हैं, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा। ये सभी जो हैं प्रथम खाद्य समूह हैं।
तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल के वीडियो में। स्टूडेंट, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे जो है आपके कम से कम छः सात क्वेश्चन आने की हंड्रेड परसेंट संभावना है, तो ध्यान से देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो दूसरे के साथ शेयर अवश्य करें, वीडियो को लाइक करें। इसी के साथ गुड इवनिंग स्टूडेंट्स।